हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी आज की इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूं। तो हम आज सीखने वाले हैं short collar blouse की कटिंग और स्टिचिंग। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारा मेन कपड़ा है, नीचे मैंने अस्तर को टू फोल्ड कर लिया है और देखिए बत्तीस साइज का हमारा ब्लाउज बन रहा है। तो सबसे पहले नीचे नीचे आधा इंच मार्जिन ले लेंगे। उसके बाद से यहाँ से हमें चौदह इंच रेडी लंबाई रखना है, तो साढ़े चौदह इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे, आधा इंच हमारा शोल्डर में जाएगा। इस तरह से लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। जैसे कि हम कॉलर वाले ड्रेस में ब्लाउज हो या कुर्ती हो फुल शोल्डर लेते हैं, तो शोल्डर ले लेंगे सात इंच। ये बैक पार्ट का कटिंग हो रहा है तो साढ़े सात इंच आर्म होल की लंबाई लेंगे। ध्यान रहे फ्रंट पार्ट में हम आधा इंच कम लेंगे, बैक पार्ट में साढ़े सात ले रहे हैं तो फ्रंट में सात ही लेंगे। सीने का चौथाई भाग यहाँ आठ इंच, टू इंच मार्जिन और कमर का चौथाई भाग एक इंच प्लेट के लिए और टू इंच मार्जिन। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों लाइन को डार्क कर लेंगे। उसके बाद से हम आधा इंच अंदर की तरफ करेंगे और एक और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो कॉलर वाले में जहां हम फुल शोल्डर लेते हैं वहां हम आधा इंच डाउन करते हैं आर्म होल के साइड, आप ध्यान रखिए। और जो हम अंदर वाला जो लाइन ड्रॉ किए हैं वहीं से हम एक इंच पे आर्म होल में गोलाई दे देंगे, ऊपर से तीन इंच ले लेंगे और यहाँ से बहुत ही आसानी से आर्म होल में गोलाई दे देंगे। मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब उसी मार्किंग पर हम कंप्लीट कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से हमारा बैक पार्ट का कटिंग हो चुका है। अब इसी पार्ट को हम फ्रंट पार्ट पे रख के कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, तीन इंच मैंने चौड़ाई में लिया हुआ है गले का और बस आधा इंच हम गला का लंबाई लेते हैं बैक में, जितना हमारा शोल्डर में ज्वाइंट होता है। इस तरह से अस्तर को फोल्ड कर लेंगे। जैसे कि मैं फ्रंट पार्ट में प्रिंसेस कट बना रही हूँ तो नीचे से हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे और साइड से भी हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। सेम इसी पर मार्किंग कर लेंगे। उसके बाद बैक पार्ट को हटा करके जो चेंजेस करना होगा वो हम करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, बिल्कुल इसके साइड से कटिंग कर लेंगे। उधर से हम आधा इंच छोड़े हुए हैं कपड़ा को बैठाते टाइम। अब हम बैक पार्ट को हटा लेंगे और इसकी मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले आर्म होल में हम गोलाई देंगे आधा इंच पे, आधा इंच पे गहराई देंगे फ्रंट पार्ट में और ऊपर से गले की चौड़ाई तीन इंच लिए हैं और गले की लंबाई साढ़े तीन है। और इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे, नीचे से भी साढ़े तीन ही रहेगा।
और गले में गोलाई दे देंगे। देखिए इस तरह से। अब हम टक्स पॉइंट लेंगे, ऊपर से साढ़े नौ इंच, बत्तीस साइज हमारा ब्लाउज है तो ऊपर से साढ़े नौ लेंगे और साइड से हम साढ़े तीन इंच दो पॉइंट लेंगे, नीचे भी साढ़े तीन इंच लेंगे और डेढ़ इंच गोलाई देने के लिए नीचे। सीने का चौथाई भाग लेंगे और जहां हमारा कोना आ रहा है वहीं से हम प्रिंसेस कट का शेप देंगे। पहले इस कपड़े को कट करके निकाल लेंगे और देखिए अब यहाँ से शेप दे देंगे। तो इस तरह से प्रिंसेस कट का शेप आप दे दें। बत्तीस साइज में आपको साढ़े तीन ही लेना है साइड से और नीचे से डेढ़ इंच लेना है। प्रिंसेस कट का शेप ड्रॉ हो गया है। अब हम इसी इसी लाइन पे कटिंग करने के बाद से देखिए तो फ्रेंड्स फ्रंट पार्ट का हमारा कटिंग हो चुका है। अब आधा इंच हम डाउन करेंगे फिटिंग के साइड से। तो आप देख सकते हैं दोनों पार्ट का हमारा कटिंग हो चुका है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो हम दूसरा अस्तर अब ले रहे हैं इसमें। देखिए तो सीने के चौथाई भाग में आधा इंच आपको प्लस करके फोल्ड करना है कपड़ा। इस तरह से आपकी आर्म होल की गोलाई बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो आठ इंच हमारा सीने का चौथाई भाग हुआ और आधा इंच प्लस करके हम लिए हैं। जैसे कि हमें नौ इंच रेडी बाजू रखना है तो दस इंच हम लिए हैं लंबाई। अब ऊपर से हम तीन इंच पे डाउन कर देंगे और बाजू का शेप दे देंगे। नीचे मोहरी पाँच इंच लिए हैं और डेढ़ इंच मार्जिन का। अब हम बाजू का कटिंग कर लेंगे। सेंटर पे कट लगा देंगे और आगे के साइड आर्म होल में आधा इंच पे कट दे देंगे। तो कि देखिए फ्रेंड्स मेन कपड़े में बैठा करके हर एक पार्ट का कटिंग कर ले रही हूँ। तो देखिए पूरे पार्ट का कटिंग हमारा हो चुका है। अब मैं अस्तर को मेन कपड़े से अटैच करके आपको दिखा रही हूँ। पूरे ही पार्ट को अब अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने अस्तर को मेन कपड़े से अच्छे से अटैच कर लिया है। जैसे कि हमारा फ्रंट में हुकाई का पट्टी लगेगा तो इसको अलग अलग करके मैंने ज्वाइंट कर लिया है। अब देखिए इस तरह से इसमें हम ज्वाइंट करेंगे और सिलाई करके आपको बता रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स प्रिंसेस कट वाला जो हमारा पार्ट है उसे हम ज्वाइंट कैसे करते हैं। आपको ऊपर से ज्वाइंट करते नीचे के साइड आना है और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि किसी भी पार्ट को आपको खींचना नहीं है, बिल्कुल एक दूसरे पे बैठाते हुए आपको सिलाई लगानी है। सेम इसी तरह दूसरे साइड का भी हम ज्वाइंट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए दोनों साइड हमारा ज्वाइंट हो चुका है।
अब इसमें हम हुक की पट्टी ज्वाइंट करेंगे। तो हुक, हुक की जो काज बनती है वाली पट्टी हमारे उल्टे साइड से ज्वाइंट होकर सीधे साइड फोल्ड होती है। तो इस तरह से हम ज्वाइंट कर लेंगे। एक और सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर ताकि हमारा कांच का पट्टी बैठ जाए। अब इधर से हम जिसमें हमारा हुक ज्वाइंट होगा उस पट्टी को हम लेंगे और इस पट्टी को हम ऊपर साइड से ज्वाइंट करके अंदर की तरफ फोल्ड करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए नीचे का जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको कट कर लेंगे और अंदर की साइड इसको फोल्ड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए दूसरे साइड भी पट्टी हम ज्वाइंट कर लिए हैं। अब नीचे से हम कमर पट्टी ज्वाइंट करेंगे दोनों पार्ट को एक दूसरे से मिलाते हुए। एक बार आपको चेक कर लेना है कि कोई भी पार्ट आपका छोटा बड़ा तो नहीं हो रहा है, बड़ा छोटा हो रहा है तो उसको कट करके निकाल दीजिए। उसके बाद नीचे कमर पट्टी ज्वाइंट कीजिए। अब इसे अंदर की साइड फोल्ड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए सेम इसी तरह दूसरे साइड भी हम कमर पट्टी ज्वाइंट कर लेंगे। तो दोनों साइड हमारा पट्टी ज्वाइंट हो चुका है। अब उसके बाद से दोनों को हम बराबर से मिला करके एक बार चेक कर लेंगे कि कोई पार्ट हमारा छोटा बड़ा तो नहीं है। उसके बाद से उसको साइड कर देंगे और जो हमारा बैक पार्ट में प्लेट डालता है पहले प्लेट डाल लेंगे। तो सेम इसी तरह दोनों साइड प्लेट डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स इसे सीधा कर लेंगे और उसके बाद से जो हमारा फ्रंट का दोनों पार्ट है उसको रखेंगे अच्छे से बैठाते हुए और हम शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरह से दोनों साइड हम शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। अब इसको सीधा करेंगे और इसके बाद से अब हम चेक करेंगे जो छोटा बड़ा होगा उसको अच्छे से फिनिशिंग कर देंगे कैंची से। और यहाँ से हम गोलाई देते हुए मेजर टेप को घुमाते हुए चेक करेंगे कि हमारा कॉलर का गोलाई कितना आ रहा है, उतना ही कॉलर रेडी करेंगे हम। तो फ्रेंड्स देखिए साढ़े सत्रह इंच हमारा कॉलर का गोलाई आ रहा है। तो देखिए मैंने साढ़े सत्रह इंच आ रहा है तो टू इंच आपको प्लस करके लेना है। मैंने पेस्टिंग पेपर लिया हुआ है चार इंच चौड़ाई में और उन्नीस इंच लंबाई में। आप इसको टू फोल्ड कर दें और टू फोल्ड में देखिए हमारा साढ़े नौ इंच आ रहा है और चार इंच इसकी लंबाई है, सॉरी चार इंच इसकी चौड़ाई है। अब यहाँ से हम तीन इंच लेंगे जो बैक साइड में हम कॉलर कट किए थे, और इधर से हम एक इंच ऊपर की साइड लेंगे और साइड से भी हम एक इंच ही लेंगे। और इस तरह से देखिए आपको एक इंच तिरछा लाइन ड्रॉ कर देना है जिससे हमारा कॉलर का कोना अच्छा से निकल जाए।
अब यहाँ से देखिए एक इंच पे हम गोलाई देंगे जहाँ तीन इंच का मार्किंग किए थे वहीं पर। अब ऊपर के साइड भी हम एक इंच लेंगे और गोलाई देते हुए उस कोने पे मिला देंगे। यानी आपको उस साइड भी एक इंच लेना है और इस साइड भी एक एक इंच लेना है और दोनों लाइन को मिला देना है। अब देखिए यहाँ से एक बार आपको चेक कर लेना है डबल में। अगर सत्रह इंच आपका कॉलर का गोलाई है तो उसको आधा करके एक बार आप चेक कर लीजिए का आपका बराबर से आ रहा है कि नहीं। तो देखिए मेरे में बहुत ही बराबर से आ रहा है, तो अब इसको हम कट कर लेंगे यहाँ से। और ऊपर के साइड से जो हम गोलाई दिए थे उसको भी हम कट करके अपना कॉलर रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए कॉलर हमारा कट चुका है और बहुत ही आसान होता है इस कॉलर को कट करना। अब हम कपड़े पे लेंगे इसको और इस तरह से पूरे साइड सिलाई लगा करके इसको ज्वाइंट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए अगर आप ब्लाउज में बना रहे हैं तो ऊपर वाला कपड़ा आपका पतला है तो आप अस्तर ज़रूर ज्वाइंट करें, नहीं तो कैनवास अंदर से दिखेगा वाइट कलर तो आपका कॉलर अच्छा नहीं दिखेगा। तो इस तरह से पूरे राउंड में पहले हम सिलाई लगा देंगे और एक साइड से नीचे से इसको फोल्ड करते हुए भी सिलाई लगा लेंगे। ध्यान रहे जो आपका पेस्टिंग पेपर है वो नहीं फोल्ड होना चाहिए, बिल्कुल उसको चिपकाते हुए आपको फोल्ड करना है, जो आधा इंच आप नीचे एक्स्ट्रा कपड़ा लिए हो उसको। तो इस तरह से देखिए अब अब हम एक और पीस लेंगे तो ये हमारा सीधा साइड होगा। सीधे साइड से इसको ज्वाइंट करके अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स नीचे का जो हमारा पार्ट है उस पर सिलाई नहीं चलनी चाहिए। सिलाई आपको कहाँ कहाँ देना है मैं आपको दिखा रही हूँ। आपको यहाँ से सिलाई को स्टार्ट करना है और कोना पे सुई को रोक देना है और एक चाप का मार्जिन लेते हुए आपकी कॉलर की जैसे भी ड्राइंग है सेम उसी पर आपको सुई चलानी है। अब इस तरह से यहाँ भी रोकेंगे और नीचे उतार देंगे। इस साइड हम सिलाई नहीं लगाएंगे। देखिए अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको कट करके फिनिशिंग दे देंगे। और नीचे से भी देखिए हमें आधा इंची कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है। देखिए इतना इतना जितना कपड़ा हमारा फोल्ड हो जाए अंदर के साइड। अब बाकी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट करके निकाल लेंगे। अब इस तरह से देखिए छोटा छोटा कट लगा देंगे पूरे कॉलर में, ताकि जो हमारा कॉलर है जब इसको हम फोल्ड करें तो फिनिशिंग के साथ हमारा फोल्ड हो। ध्यान रहे कोना पर का जो आपका कपड़ा है उसको भी आपको कट करके निकाल देना है। और किसी भी नुकीले चीज़ से या कैंची से या पेचकस से आप इसका कोना फिनिशिंग दे सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से दोनों साइड का कोना हम निकाल लेंगे और उसके बाद से हाथ से बैठाते हुए कॉर्नर की सिलाई लगा देंगे। तो नीचे वाला जो हमारा आधा इंच कपड़ा था उसको अंदर के साइड फोल्ड करते हुए कॉर्नर की सिलाई लगाएंगे।
हाथ से आपको फिनिशिंग देते जाना है और कॉर्नर की सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से यहाँ भी हम जो हमारा कोना आएगा वहाँ पे जो आधा इंच कपड़ा नीचे का एक्स्ट्रा है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करके हम सिलाई को नीचे लाएंगे। देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स देखिए अब दोनों कोने पे तो हमारा फोल्ड हो चुका है। अब जो हमारा नीचे का कपड़ा बचा है देखिए इतना, उस कपड़े को भी हम अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से इसको बाहर के साइड करेंगे और बिल्कुल बराबर से एक सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हमारा दोनों साइड का कॉलर पैक हो चुका है और अब हमारा कॉलर रेडी है। अब इसे हम ब्लाउज में अटैच कर लेंगे। तो सबसे पहले सेंटर मार्किंग करेंगे ब्लाउज का और कॉलर का भी, ताकि हमारा कॉलर छोटा या बड़ा ना हो, ज्वाइंट करने के बाद हमें इसे सिलाई नहीं निकालना पड़े। तो इस तरह से एक बार आप चेक कर लें पूरे गोलाई में कि आपका कॉलर बराबर से आ रहा है कि नहीं, उसके बाद से आप ज्वाइंट करें। तो देखिए दोनों साइड का तो हमारा फिनिशिंग है, बस इसके अंदर एक चाप जो हमारा ब्लाउज का जो गले का जो शेप है उसको एक चाप कपड़ा अंदर करना है और बिल्कुल कॉर्नर पे सिलाई लगाते जाना है। देखिए इस तरह से आपको ज़्यादा कपड़ा भी अंदर के साइड नहीं डालना है, नहीं तो आपका जो गले का फिनिशिंग है वो ख़राब हो जाएगा। यहाँ आपको चेक कर लेना है कि आपका सेंटर मार्किंग बराबर से आ रहा है कि नहीं। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स कॉलर और जो हमारा गला का राउंड है बिल्कुल बराबर से आया है। और इस तरह से अब हम लास्ट की सिलाई भी लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स कॉलर हमारा ज्वाइंट हो चुका है। दोनों साइड से आप कॉलर को देख सकते हैं कितना प्यारा हमारा कॉलर बन के रेडी हुआ है। अब हम बाजू ज्वाइंट कर लेंगे। जो सेंटर पे कट डालते हैं बाजू में वो हमें शोल्डर से बिल्कुल ज्वाइंट करते हुए लगाना है सिलाई। और ध्यान रहे कि जो आप आर्म होल में गोलाई दिए हो बाजू में वो आपका आगे के साइड ही आना चाहिए। कभी भी आप बाजू ज्वाइंट करें तो इस चीज़ का खास ध्यान रखें। तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह दूसरे साइड भी अब हम बाजू ज्वाइंट कर लेंगे। तो दोनों साइड की हमारी बाजू ज्वाइंट हो चुकी है। अब हम फिटिंग लगाएंगे ब्लाउज में। तो किसी भी ब्लाउज का फिटिंग करते हो तो सबसे पहले सीधे साइड से एक सिलाई लगा लेनी चाहिए, ताकि जब आप अंदर की तरफ इसे फोल्ड करो तो ये सिलाई अंदर छिप जाए और आपका रॉन्ग साइड जो है ब्लाउज़ का वो भी फिनिशिंग से दिखे। तो इस तरह से आपका जो भी मेजरमेंट हो उसके अकॉर्डिंग आप फिटिंग की सिलाई लगा लें। सेम इसी तरह दूसरे साइड भी हम सिलाई लगा लेंगे।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ब्लाउज़ का फाइनल लुक कितना कम टाइम में मैं आपको कटिंग और सिलाई दोनों बताई हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा आप लोगों को। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर।